नमस्कार तो अभी हमारे पास कुछ दिन है कि हम indianfootball की बातें कर सके, कुछ हिस्ट्री के बारे में या जो भी जितने भी टॉपिक्स हम कवर कर पाएँ। तो आज मैं बात करने वाला हूँ कुछ ऐसे प्लेयर्स, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, दो तीन ऐसे प्लेयर्स हैं जो हमारे indianfootball की रूपरेखा या indianfootball का फेस बदल सकते थे। मतलब आज indianfootball पता नहीं कहीं और ही होता, क्योंकि उस टाइम पे हमारी कंट्री को ऐसे आइकॉनिक प्लेयर्स मिल जाते जिनको शायद सभी लोग फॉलो कर जाते और आज टॉप गेम हो सकता था हमारा football. जैसे दो तीन प्लेयर्स हैं जिन्होंने अगर उस टाइम पे एक तगड़ी डिसीजन मेकिंग ली होती कि करना चाहिए, इससे शायद हमारी कंट्री को फ्यूचर में फायदा हो सकता है, तो आज india की football कहीं और होती। तो ऐसे तीन प्लेयर्स हैं जिनको बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी कि वो यूरोप में, European football में अपना नाम बना सके, india का नाम वहां पे बना सके, क्लियरली बोलूं तो। बट they decided कि हम india में ही रहते हैं, और वो एक मुझे मेरे मेरी ओपिनियन में वो एक गलत डिसीजन हो सकता है। मे बी उन्होंने किसी और वे में सोचा होगा, लेकिन अगर आज की स्थिति को देखा जाए कि आज indianfootball कहाँ है, मे बी उन्होंने ऐसा नहीं सोचा होगा कि इसका इतना बड़ा इंपैक्ट हो पाएगा। तो आज indianfootball जिस स्थिति में अगर उन्होंने उस टाइम पे वो कर लिया होता तो शायद हम और आप कुछ और अच्छी बातें कर रहे होते। तो सबसे पहले प्लेयर है मोहम्मद सलीम। तो मोहम्मद सलीम को आप सभी जानते हैं कि पहले indian प्लेयर थे जो यूरोप गए थे, सेल्टिक गए थे, आप सभी उनको ऐसे जानते हैं 1936 के टाइम पे। लेकिन क्या आपको पता है कि वहां पे जो स्टोरी थी वो कितनी अच्छी जा रही थी उनके लिए। स्कॉटलैंड की football एसोसिएशन ने स्पेशली उनके लिए वहां पे परमिशन दी थी, क्योंकि मोहम्मद सलीम नंगे पैर खेलते थे, वो बूट्स नहीं पहनते थे। तो स्कॉटलैंड की एफए ने परमिशन दी थी उनके लिए कि चलिए खेल सकते मोहम्मद सलीम। अपने डेब्यू मैच में जब वो सेल्टिक के लिए खेले तो उस मैच में 7-1 से वो मैच जीता गया, जिसमें 3 असिस्ट दिए गए हमारे मोहम्मद सलीम साहब के साइड से। और उस मैच के बाद जो हाइप बनी है, मतलब मोहम्मद सलीम की, मतलब न्यूज़पेपर्स में indian जगलर के नाम से एकदम फेमस हो गए थे और फैंस इतना चाहने लगे थे मोहम्मद सलीम को कि what a player. फिर नेक्स्ट गेम वो रिजर्व टीम के लिए खेले, तो रिजर्व टीम के लिए जब वो खेले तो भाई उनको देखने के लिए केवल 5000 लोग आए थे। तो जो सेल्टिक की मैनेजमेंट थी उन्होंने कहा, मतलब उनका रेवेन्यू क्राउड एकदम से बढ़ गया मोहम्मद सलीम की वजह से, केवल दूसरे मैच में, दो मैच में उनका ये वहां पे ये लेवल हो चुका था। तो उन्होंने मोहम्मद सलीम को ये भी ऑफर किया था कि हम आपको 5% जो टिकट सेल्स हो रही है ना उसका 5% हम आपको देंगे। इतने तक सेल्टिक चली गई थी। और जो कोच थे, कोच मोहम्मद सलीम को नेक्स्ट सीजन मतलब सीजन के लिए साइन करना चाहते थे, 1936-37 सीजन के लिए मोहम्मद सलीम को अपनी टीम में रखना चाहते थे सेल्टिक में।
अब क्या हुआ कि मोहम्मद सलीम होमसिक फील होने लग गया उनको कि मैं तो यहाँ नहीं रह पाऊंगा, मुझे तो घर जाना है। तो मोहम्मद सलीम ने दो मैच खेले और वो वापस जो है वो india आ गए, मोहम्मडन स्पोर्टिंग में खेलने लगे। तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में आएगा कि उनके पास कितना अच्छा ऑफर था, कितना अच्छा उनके पास अपॉर्चुनिटी थी कि वो सेल्टिक में ही खेलते। लेकिन देखिए आ, उनको होमसिक फील हुआ जिसकी वजह से वापस आए। तो एक अपॉर्चुनिटी थी कि वो सेल्टिक के लेजेंड बन सकते थे उस टाइम पे। चलिए बहरहाल हम दूसरे प्लेयर की बात करते हैं। दूसरे प्लेयर है तालीमरे नाओ। तो तालीमरे नाओ जो है indianfootballteam के आफ्टर आजादी indianfootballteam के पहले कैप्टन थे और इनके अंडर indianfootballteam काफी अच्छा कर रही थी, जिसकी वजह से आर्सेनल लेजेंडरी क्लब आर्सेनल इनको ऑफर करता एक साल का, एक साल के लिए आप आर्सेनल से खेलिए। अब तालीमरे नाओ जो थे बहुत ही अच्छे स्टूडेंट भी थे, जैसे कि बाद में उन्होंने एमबीबीएस की डिग्री कंप्लीट करी थी और उन्होंने बहुत बड़ी पोस्टिंग भी मिली थी उनको आफ्टर indian टीम, तो बहुत अच्छे स्टूडेंट भी थे। तो अपने स्टडीज के कारण उन्होंने जो है आर्सेनल का ऑफर ठुकरा दिया, क्योंकि उस टाइम पे वो इतने सिक्योर नहीं थे कि football में इतना कुछ, लेकिन पढ़ाई इसको लेकर वो ज़्यादा सिक्योर महसूस कर रहे थे। तो उन्होंने कहा नहीं, मुझे तो अपनी स्टडीज़ पे फोकस करना है, मेरी पढ़ाई छूट जाएगी। तो आर्सेनल का जो ऑफर है उन्होंने ठुकरा दिया। तो आप सोचिए अगर वो उस टाइम पे आर्सेनल जाते तो क्या इंपैक्ट हो सकता था। मे बी वो वन ईयर का कॉन्ट्रैक्ट और एक्सटेंड भी हो सकता था, या उनको और वहां अगर वो खेलते प्रीमियर लीग में तो उनको और भी अदर क्लब्स के ऑफर आ सकते थे। और उस टाइम पे कोई रैंकिंग रूल और ऐसा कुछ तो था नहीं, और हमारी india टीम तो उस टाइम पे भैया टॉप की टीम में से एक हुआ करती थी उस टाइम पे। तो ये भी एक मौका था जहां पे एक हमारा, हम जो आज जो बोल रहे हैं ना कि हमारे देश को एक आइकॉनिक प्लेयर चाहिए, उस टाइम में मिल जाता। फिर तीसरे प्लेयर है चुन्नी गोस्वामी। तो चुन्नी गोस्वामी साहब के बारे में आप सभी जानते हैं, हाल ही में मैदान फिल्म में भी उनका जिक्र था, उनको दिखाया गया था। लेजेंडरी प्लेयर है और लेजेंडरी प्लेयर के साथ साथ लेजेंडरी कोच भी रहे हैं। तो 1962 के एशियन गेम्स को जीतने के बाद टोटेनहम ने इनको ऑफर किया कि आप ट्रायल देने आइए। डायरेक्टली ऑफर नहीं था कॉन्ट्रैक्ट के लिए, ट्रायल के लिए बुलाया था टोटेनहम हॉटस्पर ने, मतलब इतना बड़ा क्लब, और ज्यादा चांसेस थे कि वो सिलेक्ट भी हो सकते थे, because उस टाइम पे चुन्नी गोस्वामी और मतलब एक बहुत ही उम्दा खिलाड़ी हुआ करते थे। तो उन्होंने उस टाइम पे सेम वही चीज उनके साथ हुई कि सिक्योर उनको वो महसूस नहीं कर पाए। और मोहन बगान में उस टाइम में खेला करते थे, तो मोहन बगान की उस टाइम में जो मैनेजमेंट में उनको ऐसा पूछा गया कि वहां पे जाके क्या करोगे, अकेले अकेले क्या करोगे, और इस चीज का जवाब वो ढूंढ नहीं पाए। और उनके दिमाग में एक और चीज थी कि मोहन बगान में उनको आफ्टर ट्रेनिंग केला खाने मिलता था, ब्रेड खाने मिलती थी, और ये बहुत सफिशिएंट था उनके लिए।
तो वो जो चीज़ थी कि टोटनहम में जाके उनका क्या हो सकता है या क्या स्कोप मिल सकता है, क्या ग्लोबली जो है वो रिकग्निशन मिल सकता है, ये शायद उनको उस टाइम पे कोई मेंटरशिप दे नहीं पाया। और उन्होंने वो जो ट्रायल का ऑफर था उसको रिजेक्ट कर दिया कि I am not coming, मैं अपने देश में ही खेलूंगा, अपने देश में ही ठीक हूँ। तो हालांकि अपने देश में भी खेल के वो लेजेंड ही रहे, लेकिन सोचिए कि अगर चुन्नी गोस्वामी उस टाइम टोटनहम का ट्रायल्स दे देते, अगर सिलेक्ट हो जाते, इमेजिन करिए टोटनहम में क्या, मतलब आप सोच सकते हैं कि लेजेंड बनते हो टोटनहम के। तो आप सोच सकते हैं कि हमारे तीन ऐसे प्लेयर थे जिनके पास बहुत बड़ा ऑफर था। हालांकि देखिए बाद में भी हमारे कुछ प्लेयर्स फॉरेन गए हैं, लेकिन जिस तरीके का ऑफर इनके पास था हमारे इन तीन लेजेंडरी प्लेयर्स के पास, क्योंकि अब देखिए इनको ऑफर उस टाइम पे आया था जब indianfootball भी जो कुछ है ना, indianfootball का भी कुछ वजूद था, आज वो नहीं है। तो हम बोलते हैं ना कि हमारे प्लेयर्स को कोई बाहर क्यों नहीं ले रहा, हमारे प्लेयर्स को यूरोपियन क्लब्स में ऑफर क्यों नहीं आते, उधर टॉप डिवीजन में क्यों नहीं खेल पाते। तो एक टाइम था जब indianfootball अच्छा था तो हमारे प्लेयर्स को ऑफर दिए गए, लेकिन हमारे प्लेयर्स गए नहीं। और जब हमारी football नीचे धंस चुकी है, अब कोई ऑफर क्यों देगा, सोचने की बात है। तो आपको क्या लगता है कि अगर उस टाइम पे हमारे इन तीनों प्लेयर्स ने, जैसे मोहम्मद सलीम साहब ने सेल्टिक में खेल लिया होता, वो सीजन रह, रह लेते वहां पे, हमारे तालिमीर नाव आर्सेनल चले जाते, हमारे चुन्नी गोस्वामी जो है वो अगर ट्रायल दे देते टोटनहम की, तो क्या इंपैक्ट हो सकता था? क्योंकि उस टाइम पे जो है बहुत टॉप पे कोई गेम पहुंच नहीं पाया था, football थोड़ा बहुत था, और आप बोल सकते हैं कि हॉकी उस टाइम पे गोल्ड वगैरह जीत रहा था ओलंपिक्स में, लेकिन अगर एक देश का गेम की बात करें कि एक देश का गेम, वैसा कोई गेम उस टाइम पे था नहीं। तो क्या आपको लगता है कि अगर उस टाइम पे ये प्लेयर्स स्टेप अप करते कि निकल जाते, तो क्या आपको लगता है कि आज हमारे देश की football बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो सकती थी? क्योंकि ये ऐसे प्लेयर्स थे कि वहाँ पे जाके पूरी दुनिया में अपना नाम बना सकते थे। तो आपके जो भी थॉट्स है इसके ऊपर आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा, और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।